आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशिन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ विडाउनलोड नाउ do of emergence i तो deviation में बता है delta is equal to होता है i plus e यानि angle of incidence plus angle of emergence minus of apex angle तो हम लोग लेख सकते हैं कि हमें दिरखा है कि जो minimum deviation है that is equal to the apex angle तो ये delta है इस case में a is equal to i plus i minus a तो हम लोग बल सकते हैं कि angle of incidence होना चाहिए equal to angle of the triangle तो अगर हम लोग ये figure observe करें हम पर तो इसमें हमेरे को पता है कि जो angle of incidence है वो होना चाहिए a तो हम लोग बता सकते हैं कि जो theta 2 है इस figure में यानि angle of refraction r वो होना चाहिए equal to a by 2 ताकि ये minimum deviation की condition satisfy करे तो हम लोग अगर refracting surface यानि जो first refracting surface है ये वाली side इसमें स्नेल स्ला लगाएं तो ये हो जाएगा 1 into sin a is equal to mu into sin of a by 2 तो इसमें हम लोग लिख सकते हैं कि जो mu होगा mu हो जाएगा is equal to 2 cos of a by 2 तो इसमें हम लोग दो case दो observe कर सकते हैं कि when हमारा apex angle tend करता है 0 पे तो हमारा जो mu है वो tend करता है towards 2 और जब हमारा apex angle a tend करता है 90 की तरफ 90 degrees हमें दे रखाए कि अपर लिमेट है 90 degrees जादा नहीं हो सकता तो हमारा जो mu होता है वो हो जाएगा equal to under root of 2 तो ये हमारे upper and lower limits आजेंगे refractive index material के क्लासिक्स स्ट्वेल से लेके meet IIT जेही means और advance के लेवल ता 10 मिलें से जादा स्टुडेंट्स कभर हो सा आज ही डाउनलूट के ले डाउटने टाप या whatsapp कीचे अपने डाउट आउट्स आच चारसो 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 पर आज है